दोस्तों, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में, जिनका vaidik sahitya में अपना ही एक विशेष योगदान है, विशेष महत्व है। और ब्राह्मण ग्रंथों से संबंधित हमारी परीक्षाओं के लिए आगामी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, उन एग्जाम्स के लिए इनसे संबंधित कौन-कौन से प्रश्न, ब्राह्मण ग्रंथों से संबंधित कौन-कौन से प्रश्न हमारी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हैं, कौन से फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, उन सभी फैक्ट्स और प्रश्नों की तरफ हम इस क्लास में आज की में चर्चा करेंगे। और किससे संबंधित है ये आज की क्लास? ब्राह्मण ग्रंथों से संबंधित, जो vaidik sahitya का ही एक भाग है। तो देखिए, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, बात करते हैं ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इससे पहले हमने आपको क्या पढ़ाए थे? वेद पढ़ाए थे। वेद, ठीक है, वेदों को क्या कहा, कहा जाता है? संहिता कहा जाता है। ये भी आपको मैंने बताया था कि वर्तमान में हमें वेद जिस रूप में प्राप्त होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? संहिता कहते हैं। अब वेदों के बाद में vaidik sahitya में जिसका नंबर आता है, वेदों के बाद में जिसका काम होता है, यानी कह सकते हैं कि जिसका नंबर आता है वो कौन है? हमारे ब्राह्मण ग्रंथ हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि वेदों के पश्चात ब्राह्मण ग्रंथों को क्या आता है? युग आता है। ये बात समझना है कि अब तक हमने कौन सा युग देखा? वेदों का युग देखा। अब किसका युग आता है? वेदों के बाद में ब्राह्मण ग्रंथों का युग आता है, ब्राह्मण ग्रंथ। ठीक है, तो पहली बात ये समझना है कि वेदों के बाद में कभी-कभी क्रम भी पूछ लिया जाता है कि vaidik sahitya के क्रमों का, युगों का क्या कीजिए, क्रमिक वर्णन कीजिए, क्रमिक नाम बताइए। तो आपको सबसे पहले वेदों का बताना कि वेद आए, फिर ब्राह्मण आए, फिर आरण्यक आए, फिर उपनिषद आए। ठीक है, तो उपनिषद जब लास्ट लास्ट में है तो उनको वेदांत भी इसलिए कहते हैं कि वेदों के क्या है, अंतिम भाग हैं। तो ये बात समझना है कि वेदों के बाद में जिसका युग आता है वो ब्राह्मण ग्रंथों का आता है। अब ये ब्राह्मण शब्द है, इस ब्राह्मण शब्द में एक ब्रह्म शब्द आता है। किससे बना है? ब्रह्म शब्द से बना है। और यहाँ पर ब्रह्म शब्द का जो अर्थ है वो क्या है? यज्ञ है। क्या है? यज्ञ है। तो इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि ब्राह्मण ग्रंथों का जो अर्थ होता है, ब्राह्मण ग्रंथ जिस उद्देश्य से बनाए थे वो उद्देश्य ये था कि जो वेद थे, इन वेदों की क्या की गई थी? सरल व्याख्या की गई थी। वेदों की सरल व्याख्या की गई थी ब्राह्मण ग्रंथों में, वेदों की सरल व्याख्या व्याख्या कर। ठीक है, तो ब्राह्मण ग्रंथों में क्या की गई? वेदों की इनकी सरल व्याख्या की गई। यानी जितने भी ब्राह्मण बने, आरण्यक बने, उपनिषद बने, पुराण बने, यानी ये सभी वेदों से ही बनाए गए हैं, उनके संक्षिप्त रूप करके उनकी सरल व्याख्या करके बनाए गए। तो ब्राह्मण जो ग्रंथ हैं वो वेदों से ही बनाए गए, वेदों की क्या की गई? सरल व्याख्या की गई। और वेदों की सरल व्याख्या कर यज्ञों के जो विषय थे, इसमें वेदों में जो यज्ञों के विषय थे, यज्ञों, वेदों की सरल व्याख्या कर यज्ञों के विषय को प्रतिपादन किया गया, विषय को प्रतिपादन करने वाले, प्रतिपादन करने वाले विधि प्रधान ग्रंथ, विधि प्रधान ग्रंथ क्या कहलाए? ब्राह्मण ग्रंथ कहलाए। क्या कहलाए? ब्राह्मण कहलाए। तो बात समझ गए होंगे कि ब्राह्मण ग्रंथों का जो युग आता है वो वेदों के बाद में आता है, और ब्राह्मण ग्रंथों में क्या किया गया, वेदों की सरल व्याख्या की गई, और सरल व्याख्या करने के बाद में वेदों के जो यज्ञों के विषय थे वेदों के अंदर, उन यज्ञों के विषय को प्रतिपादन किया गया सरल व्याख्या में, और उन्हीं विधि प्रधान ग्रंथों को हमने क्या नाम दिया, ब्राह्मण ग्रंथ नाम दिया। पॉइंट यहाँ तक क्लियर। एक पॉइंट और भी समझना है यहाँ पे कि जो ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं, कभी कभार ये पूछ लेता है, पूरे ब्राह्मण का अर्थ पूछ लेता है कि ब्राह्मण का अर्थ क्या होता है, यानी जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इन ब्राह्मण ग्रंथ में इस ब्राह्मण का अर्थ क्या होता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ये point very very most important है क्योंकि ये एग्जाम में कई बार आ भी चुका है और पूछा जाता है। तो इसका अर्थ होता है बलि संबंधी अनुष्ठानों का पाठ, बलि संबंधी अनुष्ठानों का पाठ, अनुष्ठानों का पाठ। अब क्यों पूछा जाता है, इसमें लॉजिक है। अगर कुछ किसी भी स्टूडेंट से जब ब्राह्मण का अर्थ पूछा जाएगा तो वो बलि का तो जिक्र करेगा ही नहीं, बलि संबंधी अनुष्ठान समझेगा ही नहीं, ठीक है। तो वो ये समझेगा ये तो ब्राह्मण का अर्थ है ही नहीं है, क्योंकि ब्राह्मण का अर्थ तो वो धर्म से जोड़ेगा कि धर्म का अध्ययन करने वाला व्यक्ति या धर्म का, धर्म अनुष्ठानों का पाठ इस प्रकार के आएंगे। तो याद रखना कि बलि संबंधी अनुष्ठानों का पाठ ही क्या कहलाता है, ब्राह्मण का अर्थ है, ठीक है। ये बात याद रखनी है, very very most important point है कि बलि संबंधी, बलि का मतलब यहाँ पर होता है यज्ञ संबंधी, ठीक है। यज्ञ और बलि, यज्ञ यानी यज्ञ होते थे उसी समय बलियाँ दी जाती थी उस समय, तो बलि संबंधी यानी यज्ञ संबंधी अनुष्ठानों का पाठ क्या कहलाता है, ब्राह्मण कहलाता है, यानी ब्राह्मण का अर्थ है। ब्राह्मण की मैंने परिभाषा यहाँ दी थी कि वेदों की सरल व्याख्या कर यज्ञों के विषय को प्रतिपादन करने वाले विधि प्रधान ग्रंथ क्या कहलाए, ब्राह्मण कहलाए। और ब्राह्मण का अर्थ भी आपको याद रखना है। इसमें मैं इसलिए फोकस दे रहा हूँ, ज़्यादा जोर दे रहा हूँ क्योंकि ये बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। पॉइंट यहाँ तक समझ में आ गई होगी। अब बात एक समझनी है कि जो ब्राह्मण ग्रंथ थे, यानी हम बात करें ब्राह्मण ग्रंथों की कि ये ब्राह्मण ग्रंथ थे, ये वैदिक, पवित्र वैदिक ग्रंथों की और धर्म अनुष्ठानों की क्या करते थे, व्याख्या करते थे। यानी हम कह सकते हैं कि ये मूलतः धर्म से संबंधित थे। किससे संबंधित थे? धार्मिक कार्यों से संबंधित थे। लेकिन मूलतः धार्मिक कार्यों से संबंध होने के बावजूद भी इनमें सामाजिकता भी, सामाजिक बातें भी मिलती थी, नैतिक बातों का भी उल्लेख मिलता है और इसके अलावा राजनीतिक बातों का भी उल्लेख मिलता है। किसमें? ब्राह्मण ग्रंथों में। यहाँ तक कि पौराणिक कथाओं का भी वर्णन मिलता है ब्राह्मण ग्रंथों में। जैसे हम कह सकते हैं इसमें मत्स्य के द्वारा पृथ्वी को, सृष्टि को बचाने की कथा का उल्लेख, सुनसेप की कथा का उल्लेख, विधेय माधव की कथा का उल्लेख, ठीक है। इस प्रकार की कई सारी कथाओं का भी इसमें पौराणिक कथाओं का, कहानियों का वर्णन भी मिलता है ब्राह्मण ग्रंथों के अंतर्गत, ठीक है। अब बात मैं आपको समझा देता हूँ कि जो संहिता थी, ये संहिता ज़्यादातर पद्य में लिखी गई थी। किस में लिखी गई थी? पद्य शैली में, यानी जो वेद थे पद्य रूप में लिखे गए थे। मैंने आपको बताया था कि पद्य में लिखे गए थे। यजुर्वेद ही एकमात्र ऐसा वेद था जो चंपू में लिखा गया। चंपू का मतलब गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया था। कौन सा? यजुर्वेद, ठीक है, चंपू शैली में लिखा गया था। बाकी के तीन वेद थे, ऋग्वेद, सामवेद और हमारा अथर्ववेद, ये पद्य शैली में लिखे गए। यजुर्वेद एकमात्र ऐसा वेद है जो चंपू शैली में लिखा गया। चंपू शैली का मतलब आप समझते भी होंगे, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि गद्य प्लस पद्य यानी दोनों में लिखा गया था यजुर्वेद, ठीक है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर। लेकिन जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ये ब्राह्मण ग्रंथ गद्य शैली में ही लिखे गए। किस में लिखे गए हैं? ज़्यादातर गद्य शैली में लिखे गए हैं, इनको गद्य में लिखा गया है। ब्राह्मण ग्रंथ क्या है? कर्मकांड प्रधान है। ब्राह्मण ग्रंथ किससे प्रधान है? कर्मकांड प्रधान है। एक बात ये भी समझना है कि कर्मकांड प्रधान हैं, किस प्रधान के? कर्मकांड के। अगर हम संहिता की बात करें तो संहिता स्तुति प्रधान है, स्तुति प्रधान, ठीक है। ये भी बात याद रखना है कि जो वेद थे वो स्तुति प्रधान थे। ब्राह्मण ग्रंथ क्या है? कर्मकांड प्रधान है। आरण्यों की बात करें तो आरण्यक उपासना प्रधान है, ठीक है। और बात करें हम उपनिषदों की तो उपनिषद ज्ञान प्रधान है। चारों के बारे में बता देता हूँ, समझना कि वेद स्तुति प्रधान, ठीक है, और हमारे क्या बोलते हैं ब्राह्मण ग्रंथ कर्मकांड प्रधान, आरण्यक उपासना प्रधान और उपनिषद ज्ञान प्रधान, ठीक है। चारों की कभी कभार मैचिंग करने के लिए दे देता है कि एक तरफ लिख देता है स्तुति प्रधान, एक तरफ लिख देता है स्तुति प्रधान, कर्म प्रधान, और उसके बाद में लिख देता है उपासना प्रधान, ज्ञान प्रधान। फिर एक साइड में लिख देता है वेद, उपनिषद, आरण्यक और ब्राह्मण ग्रंथ, इनको मिलाना होता है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए। तो यानी ब्राह्मण ग्रंथ गद्य में लिखे गए, जबकि संहिताएं ज़्यादातर पद्य में लिखी गई थी, लेकिन यजुर्वेद चंपू में लिखा गया। संहिताएं स्तुति प्रधान थी, ब्राह्मण ग्रंथ क्या है? कर्मकांड प्रधान है। पॉइंट क्लियर। अब बात करें वर्तमान में, वर्तमान में कुल चौदह ब्राह्मण ग्रंथ उपलब्ध हैं, ब्राह्मण ग्रंथ उपलब्ध हैं, उपलब्ध हैं। पॉइंट क्लियर यहाँ तक। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में उपलब्ध ब्राह्मण ग्रंथों की संख्या कितनी है तो आपको बता देना है चौदह है। कितनी है? चौदह। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से कि वर्तमान में ब्राह्मण ग्रंथ कितने हैं, उपलब्ध ब्राह्मण ग्रंथों की संख्या चौदह है। वेदों की संख्या कितनी है? चार है। पॉइंट क्लियर है यहाँ तक। अब बात करते हैं कि जो हमारे कुछ ब्राह्मण ग्रंथ यानी जो चौदह ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इन ब्राह्मण ग्रंथों में कुछ जितने भी ब्राह्मण हैं वो किसी न किसी वेद से ही, मैंने बताया कि वेद से बनाए गए हैं, यानी वेदों से ही, वेदों की सरल व्याख्या करके बनाए गए हैं। तो इसका मतलब ये आपको स्पष्टली समझ में आ गया होगा कि जो ब्राह्मण ग्रंथ है किससे संबंधित है, वेदों से संबंधित है। अब मैं आपको दे देता हूँ कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ किस वेद से संबंधित है। मुख्य रूप से कुछ ही ब्राह्मण ग्रंथ वेदों से संबंधित हैं और कुछ ब्राह्मण ग्रंथ उनके परिशिष्ट के रूप में बनाए गए हैं। जो मुख्य रूप से इन वेदों से संबंधित ब्राह्मण ग्रंथ हैं उनके बारे में आपको अब बता देता हूँ कौन कौन से हैं, तो ये नोट कर लें आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे कई पॉइंट आपको समझ में आने चाहिए अच्छे से।
वेद और उनसे संबंधित ब्राह्मण ग्रंथ। देखिए दोस्तों, मैंने अभी बताया आपको कि वेदों से ही क्या बने थे, ब्राह्मण ग्रंथ बने थे। अब उन्हीं वेदों से संबंधित मुख्यतः यानी मूलतः जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं उन ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में हम बात करते हैं। चार हमारे वेद होते हैं और उन चारों वेदों से क्या बनाए गए, ब्राह्मण ग्रंथ बनाए गए। अब देखो मैं आपको बता देता हूँ कि जो ऐतरेय ब्राह्मण और कौशिकी ब्राह्मण, इसका एक अन्य नाम संख्यान ब्राह्मण भी मिलता है। यानी ये दोनों की दोनों जो ब्राह्मण हैं वो किससे संबंधित है, ऋग्वेद से संबंधित है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर करना, समझना पहले। और यजुर्वेद से संबंधित जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो कौन से हैं आपके, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण। अब इनमें भी विभाजन है क्योंकि यजुर्वेद को दो भागों में बांटा गया, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। जो शुक्ल यजुर्वेद है उसका जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो कौन सा है, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ। और जो कृष्ण यजुर्वेद है उसका जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो है तैत्तिरीय ब्राह्मण। बात करें हम सामवेद की, तो सामवेद के भी क्या है, दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं और वो कौन कौन से हैं, एक है पंचविश या तांड्य ब्राह्मण और दूसरा है जैमिनी ब्राह्मण। और जो अथर्ववेद है इसका एक ही ब्राह्मण ग्रंथ है गोपथ ब्राह्मण, जो एकमात्र है। कई बार पूछा भी जाता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि किस वेद का एक ही ब्राह्मण ग्रंथ है, वो है अथर्ववेद या गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ। किस वेद से संबंधित है, अथर्ववेद से संबंधित है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए। अब इनमें जो हमारी परीक्षाओं के लिए ये इतने सारे मैंने आपको बताई दिए। अब परीक्षाओं के लिए भी इनके अंदर से भाई ब्राह्मण ग्रंथों में क्या-क्या वर्णन किया गया है, किन की कथाएं मिलती हैं, किन चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती है, इनका भी तो प्रश्न बन सकता है एग्जाम में, तो इनसे भी प्रश्न बनते हैं। अब इनमें से कौन-कौन से ऐसे ब्राह्मण ग्रंथ हैं जिनके बारे में प्रश्न बनते हैं। अब आपके मन में एक और डाउट आ रहा होगा कि ब्राह्मण ग्रंथों की संख्या मैंने चौदह बताई, लेकिन यहाँ पे ब्राह्मणों की ग्रंथों की संख्या कितनी हो रही है, सात ही हो रही है। बाकी के सात ब्राह्मण ग्रंथ कहाँ हैं, किससे संबंधित है, क्योंकि ब्राह्मण ग्रंथ तो वेदों से बने। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो ये ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इन्हीं ब्राह्मण ग्रंथों के परिशिष्ट के रूप में अन्य और ब्राह्मण ग्रंथ बनाए गए, वो इन्हीं के ही भाग के रूप में मिलते हैं। जैसे अद्भुत ब्राह्मण है, मैं आपको बता देता हूँ, वो अद्भुत ब्राह्मण पंचविश ब्राह्मण का ही यानी तांड्य ब्राह्मण का ही क्या है, परिशिष्ट है। और मैं इसके अलावा और भी बता देता हूँ कि जैसे हमारे सामवेद है, सामवेद से संबंधित षण्विश ब्राह्मण ग्रंथ है, छंदोग्य ब्राह्मण ग्रंथ है, देवत ब्राह्मण ग्रंथ है, वंश ब्राह्मण ग्रंथ है, ये सभी की सभी सामवेद से संबंधित हैं। यानी इन्हीं दोनों जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इन्हीं के परिशिष्टों के रूप में, इन्हीं के अन्य भागों के रूप में ये ब्राह्मण ग्रंथ उपलब्ध होते हैं। यानी कुल मिला के कह सकते हैं चौदह ब्राह्मण ग्रंथ हैं, जिनमें से सात ब्राह्मण ग्रंथ मुख्यतः मूलतः मूल रूप में उपस्थित हैं वेदों के भागों के रूप में। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए होंगे आपके। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट गोपथ ब्राह्मण है, परीक्षाओं में सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। ऐतरेय ब्राह्मण है, इसको ऐतरेय महिदास ऋषि ने लिखा था। कौशिकी ब्राह्मण है, इसको कहोड़ कौशिकी ने लिखा था। शतपथ ब्राह्मण है, इसको याज्ञवल्क्य ऋषि ने लिखा था। यानी इस प्रकार ऋषियों के द्वारा क्या लिखे गए थे, ये ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए थे। इनके बारे में मैं आगे आपको चर्चा करूंगा।
अब परीक्षा की दृष्टि से जो ये ब्राह्मण ग्रंथ है हमारे चारों के चारों, इनमें से सबसे पहले आपको यही याद रखना है कि ऐतरेय कौशिकी ब्राह्मण ऋग्वेद के, शतपथ तैत्तिरीय ब्राह्मण यजुर्वेद के, पंचविश जैमिनी सामवेद के और गोपथ अथर्ववेद का। इनके मिलान करने वाले प्रश्न मिल जा-, मिल जाते हैं आपको। एक ये उठा लेगा, एक इसमें से उठा लेगा, एक इसमें से, एक इसमें से उठा लेगा, और उठाने के बाद में आपसे कह देगा मिलान कीजिए। क्या कीजिए? मिलान कीजिए। इनको ऊपर नीचे लिख देगा। मिलान करने वाले प्रश्न इस टॉपिक में से खूब बनते हैं। पॉइंट यहाँ तक क्लियर। अब परीक्षाओं की दृष्टि से मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारी एग्जाम होती है, एग्जाम में जो ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ है, इस ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में से काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। जब इसको डिटेल से हम पढ़ेंगे तो काफ़ी प्रश्न आपको सुनने को मिलेंगे एग्जाम से संबंधित। तो हम ऐतरेय ब्राह्मण के बारे में आपको डिटेल से पढ़ाएंगे। एक है शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ, इससे भी काफ़ी प्रश्न बनते हैं एग्जाम में। एग्जाम में इसके अंदर से काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, इसके बारे में भी हम आपको डिटेल से बताएंगे। एक है पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ, ये गोपथ ब्राह्मण तो इतना इंपॉर्टेंट बस इतना ही पूछा जाता है इसमें से कि गोपथ ब्राह्मण किसका है, फिर भी इसमें से बनते हैं। एक है पंचविश या तांड्य ब्राह्मण ग्रंथ, यानी इन तीनों ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा, डिटेल से बताऊंगा कि इनके अंदर क्या-क्या मिलता है। तो बात करते हैं हम, सबसे पहले हम बात करेंगे ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में कि ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ की विशेषताएं क्या हैं और इसके अंतर्गत कौन-कौन सी कहानियां और कथाएं मिलती हैं। ऐतरेय ब्राह्मण, अब देखिए ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब, अब हम आपको बता दें कि जो ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ थे, इन ऐतरेय जो ब्राह्मण ग्रंथ था हमारा, इस ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ के जो संकलनकर्ता थे, यानी इसको जिसने लिखा था, उनका नाम था ऐतरेय महीदास। क्या नाम था? ऐतरेय महीदास था। अब मैं आपको बता दूं कि जो ऐतरेय महीदास थे, इनकी माँ का नाम क्या था? इतरा था। एक बात याद रखनी है, सबसे समझने वाली बात यहाँ पे क्या है कि जो पहले तो इनका पूर्ण नाम क्या था? महीदास था केवल। और ये महीदास थे, इनकी जो माँ का नाम था, माँ का नाम, माँ का नाम इतरा था। और इतरा के पुत्र होने के कारण क्या कहलाए? ऐतरेय महीदास कहलाए। और इनके ब्राह्मण जो ग्रंथ था, उस ब्राह्मण ग्रंथ को क्या नाम दिया गया? ऐतरेय ब्राह्मण नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ नाम दिया गया। किसके? महीदास के ब्राह्मण ग्रंथ को। अब क्यों दिया गया था आपको समझ में आ गई होगी कि जो महीदास थे, इनकी जो माँ का नाम था इतरा था, और इतरा का पुत्र होने के कारण इनको क्या कहा गया? ऐतरेय महीदास कहा गया। और उनके द्वारा लिखित जो ब्राह्मण ग्रंथ था उसको ऐतरेय ब्राह्मण कहा गया। अब इस ऐतरेय ब्राह्मण में जो परीक्षाओं से संबंधित जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स के बारे में आपको बता देता हूँ कि इस ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में पहली बार, कितनी, कौन सी बार? सर्वप्रथम, यानी प्रथम बार, यानी पहली बार क्या मिलता है? राजत्व की उत्पत्ति का देवीय सिद्धांत मिलता है। राजत्व की उत्पत्ति का देवीय सिद्धांत का उल्लेख सर्वप्रथम किसमें मिलता है? ऐतरेय ब्राह्मण में। और परीक्षाओं की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है कि किस ब्राह्मण ग्रंथ में या किस ग्रंथ में, किस साहित्य में पहली बार राजत्व की उत्पत्ति का देवीय सिद्धांत मिलता है, जिसके अंतर्गत राज्य अभिषेक के नियम क्या-क्या मिलते हैं। इसके अंतर्गत राज्य अभिषेक के नियम के बारे में जानकारी मिलती है। राज्याभिषेक के नियम। इस देवीय सिद्धांत में क्या मिलते हैं? राज्याभिषेक के नियम मिलते हैं, प्लस अभिषिक्त राजाओं का उल्लेख भी किया गया है, अभिषिक्त राजाओं का उल्लेख भी किया गया है इस सिद्धांत के अंतर्गत। पॉइंट यहाँ तक क्लियर। अब अगले बात करते हैं हम कि ऐतरेय ब्राह्मण में क्या कहा गया है, पुत्री को कृपण व सभी दुखों का कारण बताया गया है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी परीक्षा में खूब पूछा जाता है कि किस साहित्य में या किस ग्रंथ में पुत्री को, बेटी को यानी कन्या को कृपण यानी सभी दुखों का कारण कहा गया है, बताया गया है, वो है ऐतरेय ब्राह्मण में। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद कर लेना इन दोनों पॉइंटों को कि राजत्व की उत्पत्ति का देवीय सिद्धांत और किसमें पुत्री को सभी दुखों का कारण बताया गया है, तो याद रखना ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ की जो तीसरी विशेषता है, तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु है, वो ये है कि इसमें शूद्र व स्त्री को, यानी जो शूद्र, शूद्र वर्ण था, उस शूद्र वर्ण को और स्त्रियों को समान बताया गया है कि इन दोनों को क्या बताया गया है, समान। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किस साहित्य में, किस ग्रंथ में शूद्र व स्त्री को समान बताया गया है, तो याद रखना ऐतरेय ब्राह्मण में। इसमें क्या मिलती है, सुनसेप की कथा का वर्णन मिलता है। ये पॉइंट जो मिलान करने वाले होते हैं ना, मैं आपको बता दूं कि मत्स्य ग्राहक की कथा, पुरुरवा ऋषि की कथा, च्यवन ऋषि की कथा, विधेय माधव की कथा, ऐसे चार ऑप्शन एक साइड में रख देगा और एक साइड में चार ब्राह्मण ग्रंथ रख देगा और कह देगा मिलान कीजिए। मिलान वाले प्रश्नों में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, डायरेक्टली ऐसे ही पूछ सकता है कि किस ब्राह्मण ग्रंथ में सुनसेप की कथा का आख्यान मिलता है, वर्णन मिलता है। तो आपको बता दूँ कि सुनसेप की जो कथा का वर्णन मिलता है वो ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है। और सुनसेप की कथा का जो वर्णन है इसमें राजा हरिश्चंद्र की कथा का उल्लेख मिलता है। राजा हरिश्चंद्र के बारे में जानकारी मिलती है, राजा हरिश्चंद्र के बारे में क्या मिलती है, जानकारी मिलती है। इसके अंतर्गत चारों वर्णों के कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राजा भीम को इसमें क्या कहा गया, वैदर्भ कहा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना कि किस ब्राह्मण ग्रंथ में या किस ग्रंथ में राजा भीम को क्या कहा गया, वैदर्भ कहा गया। अच्छा, मैंने आपको एक पिछले टॉपिक में बताया था कि किस वेद में राजा परीक्षित को कुरुओं का राजा कहा गया। इसका आंसर आप हमें कमेंट में अवश्य बताना। मैंने पिछली क्लासेज में पढ़ाया है आपको कि राजा परीक्षित को कुरुओं का राजा कहा गया किस वेद में, ठीक है। इसका आंसर आप सभी लोग मेरे को कमेंट में अवश्य बताना। तो ये तो हो गया राजा भीम को वैदर्भ कहा गया। तो ये थे हमारे ऐतरेय ब्राह्मण से संबंधित इंपॉर्टेंट बिंदु। अब मैं आपको नेक्स्ट अगली क्लास अगले पॉइंट में बताने वाला हूँ शतपथ ब्राह्मण के बारे में, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को माना जाता है, क्योंकि वो सबसे बड़ा ब्राह्मण ग्रंथ है, सबसे प्राचीन व प्रमाणिक ब्राह्मण ग्रंथ है। तो उसमें से भी काफ़ी प्रश्न हमारे एग्जाम में बनते हैं, इस प्रकार जैसे मैंने इसमें बताया आपको, यानी ये सारे पॉइंट एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अब बात करते हैं हम शतपथ ब्राह्मण की, जो अगली हेडिंग डालें अपनी शतपथ ब्राह्मण।
शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के अंतर्गत काफ़ी चीज़ें एग्जाम से संबंधित आती हैं, जिनका एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। एग्जाम्स में उनसे क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं और एग्जाम में बहुत सारे पॉइंट पूछे जाते हैं। अब शतपथ ब्राह्मण की बात करूं मैं तो आपको बता देता हूं कि जो शतपथ ब्राह्मण है इसके लेखक याज्ञवल्क्य ऋषि थे। कौन थे? याज्ञवल्क्य ऋषि। देखिए, याज्ञवल्क्य ऋषि ने शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को लिखा। मैंने अभी बताया था इससे पहले ऐतरेय ब्राह्मण किसने लिखे थे? महिदास उसके लेखक थे, और इसके लेखक कौन है? याज्ञवल्क्य ऋषि। अब देखिए शतपथ ब्राह्मण ग्रंथों में क्या की गई है? सौ पंथों की संस्तुति की गई है। कितने पंथों की? सौ पंथों की संस्तुति की गई है। संस्तुति का मतलब है प्रशंसा या अनुशंसा की गई है। क्या की गई है? अनुशंसा की गई है। इसी कारण इसका नाम क्या पड़ा? शतपथ पड़ा। सत का मतलब सौ और पथ का मतलब पंथ, ठीक है। तो शतपथ इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसके अंतर्गत क्या की गई? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के अंतर्गत सौ पंथों की अनुशंसा की गई। इस वजह से शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को हम क्या कहते हैं, मतलब इसका नाम क्या पड़ा? इस ब्राह्मण ग्रंथ का शतपथ नाम पड़ा। शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के दो पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम की दृष्टि से पूछे भी जाते हैं कि सबसे प्राचीन प्रमाणिक और बड़ा ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है। तो आपको बता देता हूँ कि जो सबसे प्राचीन प्रमाणिक और बड़ा जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है। यानी हम कुल मिला के ये कह सकते हैं कि जो vaidik sahitya है, vaidik sahitya में ऋग्वेद के बाद में दूसरा जो विशालतम ग्रंथ है वो कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है। याद रखना, कहीं ऐसा नहीं हो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि ऋग्वेद यानी vaidik sahitya में ऋग्वेद के बाद में दूसरी विशालतम रचना कौन सी है, ग्रंथ कौन सा है, तो आप यजुर्वेद बता दें, सामवेद बता दें। ऐसा नहीं करना है। इसीलिए इसको बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है कि vaidik sahitya के अंतर्गत ऋग्वेद के बाद में जो दूसरा विशालतम ग्रंथ है वो कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है। ये पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के अंतर्गत काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम से रिलेटेड, यानी कई चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो इनमें से जो चार आख्यान हैं, इन चार आख्यानों के बारे में पहले सुन लीजिए, यानी इनके बारे में खूब पूछा जाता है। एक तो जल प्लावन की कथा के बारे में पूछा जाता है कि किस ब्राह्मण ग्रंथ में राजा वैवस्वत मनु के समय में जल प्लावन की कथा का उल्लेख मिलता है। यानी कि राजा वैवस्वत मनु थे, इस कथा में जो उल्लेख मिलता है जिस राजा का, उस राजा का नाम है वैवस्वत मनु। क्या है? वैवस्वत मनु। इनके समय में एक ऐसा जल प्लावन आया था जिससे क्या हो गया था, राजा वैवस्वत मनु के समय एक प्रलय जैसी स्थिति हो गई। उस प्रकार की, इस प्रकार की जो कथा है, जल प्लावन की कथा थी ये। इस जला जल प्लावन की जो कथा है इसका उल्लेख किसमें मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में। और इस कथा में बताया गया है कि राजा वैवस्वत मनु के समय में क्या हुआ था, बहुत ही बड़ा एक जल प्लावन हुआ था जिससे प्रलय की सी क्या हो गई थी, स्थिति हो गई थी। इसके बाद में इसमें पुररवा यानी राजा पुररवा हैं, उर्वशी क्या है, स्वर्ग की एक अप्सरा हैं। इन दोनों के मध्य आख्यान मिलता है। इन दोनों के मध्य जो हुआ आख्यान था, विवाह था, बातचीत थी, वार्तालाप था, उन सभी के बारे में क्या मिलता है, इसमें उल्लेख मिलता है शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में।
अश्विन, यानी ये क्वेश्चन कई पूछा गया है फर्स्ट ग्रेड की जो कॉलेज लेक्चर की एग्जाम होती हैं और जो लेक्चरर की एग्जाम्स होती हैं उसमें कई बार पूछा भी गया है कि किस ग्रंथ में अश्विन कुमार द्वारा च्यवन ऋषि को यौवन दान देने का वर्णन मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट मोस्ट पॉइंट है कि अश्विन कुमार द्वारा च्यवन ऋषि को, किसको? च्यवन ऋषि को। कई कई बार ये पूछा जाता है कि शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में अश्विन कुमार द्वारा किस ऋषि को यौवन दान दिया गया था? च्यवन ऋषि को दिया गया था। इस प्रकार का भी पॉइंट बन जाता है, क्वेश्चन एग्जामिनर कैसे भी बना सकता है घुमा फिरा के। इसी वजह से मैं आपको डिटेल से एक एक पॉइंट वाइज पॉइंट पढ़ा रहा हूँ कि आप एक एक पॉइंट क्लियर कर लेंगे तो जाहिर सी बात है आपको समझ में आना चाहिए ये बात कि आप एक भी पॉइंट को कैसे भी घूम फिर के आ जाए, कैसे भी इसको रोट कर रोटेट करके एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे तो आप उसको क्या कर देंगे, आंसर दे देंगे। ठीक है, इसमें विधेय माधव की कथा का भी उल्लेख मिलता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो हमारी फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम्स होती हैं टीचर की, लेक्चरार की, उसमें इसको, इसको काफ़ी बार पूछा गया है इन दोनों पॉइंटों को। Very very most important point है ये कि विधेय माधव की कथा का उल्लेख किस ब्राह्मण ग्रंथ में मिल-, मिलता है। एक बार ये भी पूछा गया था कि विधेय माधव अपने पुरोहित गौतम राहुगण के साथ में पूरब दिशा की ओर जाते हैं, जिससे आर्य संस्कृति का क्या होता है, विस्तार होता है। इस प्रकार की कथा का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो उसका आंसर था शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है। अब देखिए जो ये विधेय माधव एक राजा हैं और ये अपने एक ऋषि पुरोहित थे, इनके पुरोहित थे इनके, जिनका नाम था गौतम राहुगण। क्या नाम था इनका? ये नाम, इनकी जो पुरोहित है इनका नाम याद अवश्य रखना, गौतम राहुगण, गौतम राहुगण। इनके साथ में ये क्या होते हैं, पूरब दिशा की ओर क्या करते हैं, प्रव्रजन करते हैं। पूर्व दिशा की ओर क्या करते हैं, प्रव्रजन करते हैं और जाते हैं, जिससे क्या होता है, जिसके इस चित्रण से यानी इस प्रव्रजन से का जो चित्रण है उस चित्रण से क्या मिलता है, आर्य संस्कृति के बारे में, आर्य संस्कृति के प्रसार के बारे में जानकारी मिलती है। यानी इस कथा से, किससे, विधेय माधव की कथा से, जिसमें विधेय माधव राजा अपने पुरोहित गौतम राहुगण के साथ में पूर्व दिशा की ओर प्रव्रजन करते हैं। इस कथा से हमें, इस कहानी से हमें क्या मिलती है, आर्य संस्कृति के प्रसार के बारे में जानकारी मिलती है, प्रसार के बारे में जानकारी मिलती है, प्रसार के बारे में जानकारी मिलती है। ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यहाँ तक कि इस सा, इतने सारे पॉइंटों में मैंने आपको कितने पॉइंट कराए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पॉइंट करा दिए हैं और सातों के सातों आठों जितने भी पॉइंट हैं इंपॉर्टेंट हैं। सभी पॉइंट मैं आपको मोस्टली भी बता रहा हूँ कि एग्जाम में कौन-कौन से पूछे भी गए हैं, तो ये चारों के चारों पॉइंट एग्जाम में कई बार पुटअप हो चुके हैं, ये बात याद रखनी है। अब इसके बाद मैं और भी पॉइंट बता देता हूँ कि शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में और क्या-क्या चीज़ मिलता है। यानी शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में नर्मदा नदी का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, रेवा नाम से मिलता है। किससे मिलता है? रेवा नाम से। यानी नर्मदा नदी के बारे में आपने सुना होगा, जानते ही भी होंगे जब ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो ज्योग्राफी पढ़ने के अलावा वैसे भी बेसिक जानकारी अगर जिसको रहती है, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या करंट यानी जीके से जुड़े रहते हैं, तो वो नर्मदा नदी के बारे में अवश्य सुना होगा उन्होंने।
तो नर्मदा जो नदी है उस नदी का सर्वप्रथम उल्लेख इसी ग्रंथ में मिलता है। किसमें मिलता है? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है। यानी इसी में हम कह सकते हैं कि इस इस ग्रंथ में, इस ग्रंथ में नर्मदा नदी, नर्मदा नदी, सॉरी हम कह सकते हैं रेवा नदी, रेवा नाम से नहीं रेवा नदी, ठीक है, जो नर्मदा का नाम है, किसका नाम है ये? नर्मदा का नाम है, का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, का सर्वप्रथम उल्लेख, उल्लेख। बात समझ गए होंगे आप कि शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में ही रेवा नदी का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। और रेवा नदी किसका नाम है? प्राचीन नाम नर्मदा नदी का प्राचीन नाम है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर कि इसमें राजा को विस्मात कहा गया है, यानी शतपथ ब्राह्मण में राजा को क्या कहा गया है? विस्मात, ठीक है, यानी जनता का भक्षक, जनता का भक्षक, ठीक है। अब इसमें क्या कहा है कि मतलब जो सूदखोर था, यानी सूदखोर जो ब्याज पे रुपये देता था, यानी जो ब्याज लेता था, रुपये देता था ब्याज पर, यानी ब्याज लेता था किसी भी चीज़ को देने के बदले में, उस सूदखोर को क्या कहा गया? कुशी दिन कहा गया, कुशी दिन कहा गया है, ठीक है। तो याद रखना ये दोनों पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो एग्जाम से संबंधित नहीं हो, ठीक है। इसके अलावा इसमें महाजनी प्रथा, महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख, यानी इसी से ये महाजन जो ब्याज पर रुपये लेते थे उनको महाजन बोलते थे, ठीक है। और उसी महाजनी प्रथा का उल्लेख किसमें मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में। और इसमें जो महाजन होते थे, जो सूद लेते थे, ब्याज लेते थे, उनको क्या कहा गया? कुशी दिन कहा गया है। पॉइंट समझना, का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, सर्वप्रथम उल्लेख। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, आप वर्ण व्यवस्था के बारे में तो आपने सुना होगा कि वैदिक काल में हमारे चार वर्ण थे, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र, ठीक है। इन चारों वर्णों में जो वैश्य वर्ण था, उस वैश्य वर्ण को इसमें अनन्य बलिकृत कहा गया है। क्या कहा गया है? अनन्य बलिकृत। इस ग्रंथ में वैश्य, वैश्य ये वर्ण है एक, अपना चार वर्ण है, उन चारों वर्णों में से एक वैश्य जिसको हम वणिक भी बोलते हैं, वैश्य को क्या कहा गया है? अनन्य बलिकृत, अनन्य बलिकृत या अन्य स्याद, अन्य स्याद, ठीक है। तो इसमें ग्रंथ में यानी शतपथ ब्राह्मण में जो वैश्य वर्ण था, वणिक था, इन वैश्यों को क्या कहा गया? अनन्य बलिकृत कहा गया और अनन्य स्याद। अनन्य बलिकृत का अर्थ क्या होता है? दूसरों के द्वारा उपयोग में आने वाला, यानी दूसरों के द्वारा उपयोग में लिए जाने वाला। और अनन्य स्याद का अर्थ होता है कि दूसरों के द्वारा भोज्य या भोजन के रूप में लिया जाना जाने वाला या उपभोग के रूप में आने वाला, ठीक है, ये बात याद रखनी है। तो अनन्य बलिकृत का मतलब दूसरों के द्वारा उपयोग में आने वाला, अन्य स्याद का मतलब दूसरों के द्वारा भोज्य या उपभोग में आने वाला। तो याद रखना, वैश्य को क्या कहा गया? दूसरों के द्वारा उपयोग में आने वाला कहा गया, दूसरों के द्वारा उपभोग में लिया जाने वाला कहा गया वैश्य को, किसमें? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में। ये थे हमारे ब्राह्मण ग्रंथों यानी शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है। ये यहाँ तक पॉइंट क्लियर हो गए होंगे आपको। तो यानी जो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है और जो हमारा ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ है, इन दोनों ब्राह्मण ग्रंथों से ही एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादातर पुटअप होते हैं। बाकी के अन्य ब्राह्मण ग्रंथ हैं, उन अन्य ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में अगर मैं आपसे कहूँ कि जैसे तांडे ब्राह्मण ग्रंथ है, तो तांडे ब्राह्मण जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो तांडे ब्राह्मण ग्रंथ 25 अध्यायों में बटा हुआ है। इस वजह से हम उसको क्या कहते हैं? पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ भी कहते हैं। तांडे ब्राह्मण ग्रंथ को पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ भी कहते हैं। और पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ का ही एक परिशिष्ट है षड्विश ब्राह्मण है, ठीक है। तो उस ब्राह्मण ग्रंथ में जो ता जो षड्विश ब्राह्मण ग्रंथ है उसको अद्भुत ब्राह्मण ग्रंथ के नाम से भी जानते हैं हम। तो ये इतना ही आता है तांडे ब्राह्मण में से, ठीक है। इसके अलावा गोपथ ब्राह्मण है आपका और अन्य ब्राह्मण ग्रंथ हैं, उनमें से नॉर्मली क्वेश्चन बनते हैं। लेकिन जो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं, ज़्यादातर जो प्रश्नों में पूछ परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं वो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ से और ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ से ही पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही होगी आपको, समझ में आ रहा होगा एक एक पॉइंट यहाँ तक, ठीक है। तो आज की क्लास में ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में बस हम इतना ही बताएंगे और इतना ही आपकी परीक्षाओं के लिए वनडे एग्जाम्स हो चाहे कैसे भी एग्जाम हो, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इससे बाहर आपको नहीं जाएगा। यानी मैंने आपको सभी पॉइंटों को यहाँ पे बारीकी से क्लियर करवा दिया, ठीक है। जो कल की क्लास होगी, कल की क्लास में हम बात करेंगे आरण्यकों के बारे में, क्योंकि vaidik sahitya जो हमारा vaidik sahitya है वो चार हिस्सों में बटा हुआ है, वेद, ब्राह्मण ग्रंथ और आरण्यक और फिर उपनिषद। तो कल की नेक्स्ट क्लास में हम किस में बात करेंगे? आरण्यकों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आज की ये क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक अवश्य करना, अपने दोस्तों को शेयर अवश्य कर दिया करो, ठीक है। इससे हमें क्या मिलता है? मोटिवेशन मिलता है, हमें और भी कुछ करने का मन होता है आपको। लेकिन आप जब शेयर नहीं करोगे, लाइक नहीं करोगे और अपने विचार बताया करो कमेंट में, अपने जो विचार हैं वो भी अवश्य रखा करो कि आपको और भी क्या इम्प्रूव चाहिए इन क्लासेज में, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगली क्लास।